आज मैं सर्दियों की एक बेहतरीन सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। जिसको मटर पसंद है, गोभी पसंद है, उसके लिए ये रेसिपी तो इतनी अच्छी है ना कि वो वीडियो देखने के बाद इसे बनाए बिना नहीं रह सकेगा। और जो लोगों को, जिन लोगों को पता है कि निमोना क्या होता है, उनके मुँह में तो पानी ही आ जाएगा। इतनी अच्छी रेसिपी है ना, तो आइए बनाते हैं इसे। इसे हमारे यहाँ तो निमोना यानी कि मटर का दाल कहा जाता है। आप क्या किस नाम से जानते हैं, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। तो निमोना यानी मटर का दाल बनाने से पहले ना कुछ तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने लिया है एक छोटा सा प्याज, दो चम्मच के करीब लहसुन बारीक कटा हुआ और थोड़ा सा हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। देखिए मैं इसको एकदम बारीक कर रही हूँ चॉपर में डाल के। इसे पीसना नहीं है, मतलब पीस भी सकते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से चॉप करके डालते हैं ना तो इसका टेक्सचर जो है अलग ही आता है। पीसने से क्या है, प्याज जो है ना वो पानी छोड़ देता है। तो मैंने इसे बहुत ही फाइन एकदम बारीक चॉप कर लिया है। देखिए इस तरीके से पीसते हैं ना तो इसमें पानी नहीं छोड़ता है। तो बस इसे एक साइड रख लें। इसी के साथ निमोना में क्या है ना, गोभी का इस्तेमाल किया जाता है। तो थोड़ा सा गोभी मैंने ले लिया है, एक गोभी का वन फोर्थ हिस्सा। इसको गर्म पानी में नमक के साथ 10 से 15 मिनट के लिए भिगो दिया था। एक मीडियम साइज़ का आलू छोटे टुकड़े में काट के ले लिया है और इसी के साथ करीब 400 ग्राम ताज़ा मटर ले लिया है। निमोना यानी मटर का दाल जो है ना, ताज़े मटर से बना है, इसका स्वाद बेहतरीन आता है। तो इस मटर के जो मैंने मटर छील के रखा है ना, उसमें से करीब एक कप मटर पीस लेंगे। हल्का दरदरा ही पीसेंगे, ज़्यादा इसको फाइन नहीं करना है। बिना पानी डाले ही आप इसे पीस सकते हैं आराम से। तो इसे पीस कर एक साइड रख लें। इसी के साथ इसमें एक टमाटर हमें चाहिए, तो उसको भी मैं इस चॉपर में डाल के चॉप कर लेती हूँ। देखिए टमाटर को भी मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। अब इसे भी एक साइड रख दें। अब एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें तेल। मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप इसे देसी घी में भी बना सकते हैं। अब जो हमने आलू और गोभी को साफ़ करके रखा है ना, उसको डाल कर इसमें थोड़ी-थोड़ी देर पर चलाते हुए हल्का सुनहरा कर लेना है, मतलब कि इसको भून लेना है। बस अच्छे से इसे भून लिया है मैंने। अब इसे बाहर निकाल लेते हैं। अब इसी तेल में थोड़ा सा जीरा, एक बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता और खड़ा लाल मिर्च। इसी के साथ आप इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा भी डाल सकते हैं, जो कि मैं भूल गई हूँ। थोड़ा सा इसमें हींग डालें। हींग का इस्तेमाल आपने ज़रूर करना है क्योंकि हम मटर बना रहे हैं। तो बस थोड़ी देर के लिए इसे हम छोड़ देंगे कुछ सेकेंड्स के लिए।
अब इसमें जो हमने प्याज, लहसुन और हरी मिर्च को चॉप करके रखा है ना, उसे डाल दें। देखिए हमने इसे चॉप किया है ना तो ये पानी नहीं छोड़ा है। इससे क्या होता है ना फ़ायदा कि ये जो तेल है ना, ये कम तेल में भी आप इसको अच्छे से भून सकते हैं। लेकिन जब हम प्याज को पीस के डालते हैं ना तो उसमें तेल हमें ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ता है। तो बस इसे भी हम हल्का सा सुनहरा कर लेंगे इस तरीके से। अब इसमें टमाटर डाल दें और टमाटर डाल कर ना मीडियम फ्लेम पर या हाई फ्लेम पर एक दो मिनट के लिए आप चला लें। बहुत ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं है अभी, बस हल्का सा इसे पका लें। इसी के साथ इसमें थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करके डाल दें। एक बार इसे चला लेते हैं। चलिए अब इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मसाले में आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच Garam masala powder, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और नमक इसमें स्वाद के अनुसार डाल दें। देखिए जो निमोना यानी मटर का दाल होता है ना, वैसे तो उसमें हल्दी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है क्योंकि उसका जो लुक होता है ना, कलर होता है वो ग्रीन होता है, तो इसके लिए हरी हल्दी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। लेकिन अगर आप चाहें तो हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें हल्दी नहीं डाला है। अब जो हमने मटर पीस के रखा है ना, उसे डाल दें। मटर को क्या है ना, दो तीन मिनट हम अच्छे से भून लेंगे तेज़ आंच पर। इससे क्या है, जो मटर का कच्चापन है वो निकल जाएगा। देखिए दो तीन मिनट मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें। जिस ग्राइंडर में हमने मटर को पीसा था ना, अभी उसी में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा मटर इसमें डालना ज़रूरी है, अलग से खड़ा मटर, तो एक से दो मुट्ठी मैंने मटर डाल दिया है। अब जो हमने आलू और गोभी को भून के रखा था ना, यानी फ्राई करके रखा था, उसे भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अब इसमें आप इतना ही पानी डालें जितना पानी आपको ज़रूरत है। वैसे मुझे पर्सनली ये थोड़ा सा पतला अच्छा लगता है, तो मैं इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डालूँगी। एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है जो कि मैं स्टार्टिंग में भूल गई थी। बस एक से डेढ़ गिलास मैंने इसमें पानी डाला है।
अगर आपको गाढ़ा ये पसंद है तो आप थोड़ा सा इसको गाढ़ा यानी थिक रख सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से थोड़ा ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। बस अब इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए लो से मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे या तब तक इसे पका लें जब तक कि ये आलू और गोभी अच्छे से पक नहीं जाता है। ताज़ा मटर जो होता है ना, इसको पकने में समय ही नहीं लगता है। तो बस ये हमारा निमोना यानी मटर का दाल बनकर तैयार हो चुका है। देख रहे हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लास्ट में इसमें बारीक किया हुआ धनिया पत्ती और एक से दो चम्मच आप देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर करें। निमोना में देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है, तो इसे आप स्किप ना करें। बस अब इसे अच्छे से मिक्स करें। इसे आप गर्मा गर्म रोटी के साथ, चावल के साथ खाएं, बहुत ही लाजवाब लगता है। पूड़ी के साथ भी ये आपको अच्छा लगेगा। लग रहा है ना अच्छा? तो इसे आप फटाफट बनाइए और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मटर मीठा होता है तो इससे जो इसका स्वाद है ना, हल्का सा मीठा आपको ज़रूर लगेगा। वैसे बहुत लोग इसमें हल्का सा चीनी भी डालते हैं। तो बस इंजॉय करें इस रेसिपी को और बनाकर हमें बताइएगा ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.